नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से Prashant Arts के इस नए वीडियो में। और आज का वीडियो है बहुत ही खास, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही नॉलेजेबल। तो इस वीडियो को आप बिना स्किप किए पूरा देखिए। अगर मेरे बाकी के आगे के वीडियो नहीं देखेंगे तो चलेगा, पिछले वीडियो नहीं देखेंगे तो चलेगा, इस वीडियो को आप ज़रूर से पूरा देखिए, टाइम निकाल के देखिए। बहुत ही डिटेल में मैं इसको एक्सप्लेन करूँगा और बहुत नॉलेज आपको मिलेगा। तो चलते हैं, शुरू करते हैं इस वीडियो को। और कस्टमर ने ये फ़ोटो दिया है, आप देख सकते हैं फ़ोटो कितना ब्लर है, कुछ भी डिटेल नहीं दिख रही है, कुछ मतलब कुछ मतलब कुछ भी ठीक से नहीं दिख रहा है। और हालांकि रफ थोड़ा थोड़ा ब्लर दिख रहा है। तो इसको कैसे करेक्ट करना है, इसके लिए मैं पहले इस फोटो को मोबाइल से ही रेनीमी ऐप आता है, और रेनीमी ऐप के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाया है, आप उसको देख सकते हैं। रेनीमी ऐप के थ्रू कैसे इसको इन्हांस कर सकते हैं ये बताया है उसमें। तो मैंने इसको इन्हांस करके लिया है। आप देख सकते हैं इस फोटो में कि चेहरे के डिटेल जो है आपको अच्छे से दिखाई दे, दे देती होगी। यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ है फेस पे, माउथ पे, तो उतना हम बाद में क्रिएट करेंगे, पर हालांकि बहुत सारी डिटेल अच्छे से क्रिएट करके दी है। आप आँख की देख सकते हैं, नाक की देख सकते हैं, कान की डिटेल देख सकते हैं, एकदम शार्प डिटेल क्रिएट करके दी है। और शर्ट की वगैरह है वो तो हम बाद में दूसरा लगाएंगे, नहीं तो इसी को एडिट करके इसी को एडजस्टमेंट ड्राइंग करेंगे इसके ऊपर। तो देखते हैं वो बाद में कैसे कर सकते हैं। हालांकि अभी इस फोटो को मैं ट्राई करूंगा कि नेचुरली ही करना है, पर थोड़ा ठीक ठाक करना है। बैकग्राउंड आप देख सकते हैं, दाग धब्बे है, फेस के ऊपर दाग धब्बे है, और शर्ट वगैरह वो पूरा ये है डैमेज्ड है। तो उसको कैसे करेक्ट करना है स्टेप बाय स्टेप डिटेल में देखते हैं। आप वीडियो को स्किप ज़रा सा भी ना करें, पूरा देखिए। तो इस फोटो को मैं पहले आप देख सकते हैं फोटो थोड़ा तिरछा है या आए कंट्रोल are करके यहाँ पे आप लाइन देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे फोटो थोड़ा तिरछा है, तो थोड़ा गलत एंगल पे है। तो इसको करेक्ट करने के लिए मैं क्या करूँगा, क्रॉप टूल पे जाके पर्सपेक्टिव टूल पे जाके यहाँ पे पहले क्लियर करना है कुछ अमाउंट है तो, तो और चारों कॉर्नर पे क्लिक करना है। तो इसको हमें पर्सपेक्टिवली क्रॉप करना पड़ेगा। पहले तो ये स्मार्ट ऑब्जेक्ट है उसको निकाल देना है और बाद में इसको क्रॉप टूल से ये चारों कॉर्नर को सिलेक्ट करना है।
और इस ये लाइन को ध्यान में रखते हुए सी ये लाइन क्रॉप की मैं सीधे उस पर रहूँगा और यहाँ पे सीधी यहाँ पे लाऊँगा तो मेरा मुझे वो पॉइंट मिलेगा जहाँ का वो कॉर्नर का पॉइंट है। वो कंट्रोल पकड़ के इसको थोड़ा बहुत एडजस्ट कर सकते हैं और इसको थोड़ा ऊपर, हाँ ठीक है, ओके करने पर ये बरोबर सीधा हो गया है। ठीक है, ये दोनों लेयर सीधी हो गए हैं। इसके बाद मैं क्या करूँगा, इसको इसी के ऊपर वर्क ना करते इसको मैं लेता हूँ ए फोर पे और ये डेनिम वाला फोटो है उसको सिलेक्ट करके ड्रैग एंड ड्रॉप इस पे करता हूँ और कंट्रोल टी करके इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूँ। फेस जो है वो सेंटर में रहेगा, उसको थोड़ा सा छोटा करता हूँ। ठीक है, इसकी एक डुप्लीकेट कॉपी निकाल के रखता हूँ क्योंकि अगर बाद में फ़ोटो के ऊपर कुछ मिस्टेक होती है तो वो एक स्टॉक में फ़ोटो रहना चाहिए और उसके ऊपर उसको उसी को लेके हम आगे का वर्क कर सकते हैं। फिलहाल अभी देखा जाए तो इस फोटो का जो है डल है, आ, कुछ दाग धब्बे हैं फेस पे, उसको निकालना है तो मैं स्पॉट हीलिंग टूल लेके जो दाग धब्बे हैं उसको पहले क्लियर करूँगा। बाद में उसको स्मज भी करना है, पर स्मज कर, करेंगे तो उसके साथ वो मर्ज हो जाता है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, पहले छोटे-छोटे दाग धब्बे हैं और बड़े-बड़े दाग धब्बे हैं उसको क्लियर करूँगा, फेस को क्लीन रखूँगा ताकि स्मज करने के बाद वो प्रॉब्लम नहीं आए। ठीक है, इसके बाद अभी तो मुझे बैकग्राउंड की कोई ज़रूरत नहीं, पर फिलहाल बेसिक कलर करेक्शन करना है तो कंट्रोल एल दबा के मैं अब यहाँ पे देख सकता हूँ कि इतना आरजीबी चैनल आरजीबी है तो इसका इतना पार्ट मिसिंग है, यहाँ का इतना पार्ट मिसिंग है, इतना पार्ट मिसिंग है, तो इसको यहाँ और इसको यहाँ तक फिल करने के बाद आप तुरंत देख सकते हैं कि उसमें कॉन्ट्रास्ट आ गया है। डार्क पार्ट थोड़ा डार्क हो गया है, लाइट पार्ट लाइट हो गया है। अभी चैनल के ऊपर जाते हैं, रेड चैनल को सिलेक्ट करके देखेंगे तो इतना मिसिंग है तो उतना फिल करूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं इतना मिसिंग है तो इसको फिल करूँगा। बाद में ग्रीन चैनल भी सेम वैसे ही और बाद में ब्लू चैनल भी वैसे ही।
और इसको थोड़ा बहुत अपने हिसाब से एडजस्ट करूँगा ताकि आप, आप बिफोर आफ्टर देख सकते हैं कितना ओरिजिनल डल है और कलर करेक्शन करने के बाद बेसिक, बेसिक कलर करेक्शन किया है, उसके बाद कितना फ़र्क आया है, ज़मीन आसमान का फ़र्क आया है। तो ठीक है, इसको ओके कर दिया। और अभी हमें तो उसके बैकग्राउंड की कोई ज़रूरत नहीं, तो उसको मैं पेन टूल से कट करके निकाल दूंगा। ठीक है, इतना सिलेक्ट सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल एंटर, उसको टू परसेंट फेदर, कंट्रोल जे, इसको डिलीट कर देता हूँ। अपना बैकग्राउंड कट हुआ है। अभी आप देख सकते हैं कि जो शर्ट है, मुझे पता है कि वो वाइट शर्ट है, पर उसके ऊपर येलो टोन आया है, तो उसको रिमूव करना है। तो उसके लिए मैं आ, अब पहले तो फेस को अलग लेयर पे ले लेता हूँ, क्योंकि जो टोपी है वो भी वाइट ही है, पर उसके ऊपर टोन आया है येलो, तो दोनों को एक साथ वाइट करने में आसानी हो जाएगी। ठीक है, फेस को सिलेक्ट कर दी है, इसको भी दो टू परसेंट फेदर दे के इसको अलग लेयर पे कंट्रोल जे करता हूँ, उतना ही पार्ट अलग लेयर पे सिलेक्ट हो जाएगा। नीचे वाले लेयर को सिलेक्ट करके कंट्रोल यू दबा के बीच की डंडी जो है उसका सैचुरेशन पूरा कम कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं कि वो पूरा टोन उसके ऊपर से निकल गया है, प्रॉपर ये हो गया है। कंट्रोल एल दबा के उसको वाइट कर देता हूँ। ठीक है, मैं इतना ये कर दिया है। और उसके बाद अभी फेस पे जो है उसका जो स्किन टोन परफेक्ट नहीं है, थोड़ा इधर उधर हो गया है, तो मैं क्या करूँगा, पहले कंट्रोल बी दबा के मिड टोन का थोड़ा सा येलो कर देता हूँ और शैडो में थोड़ा ब्लू कर देता हूँ।
और हाईलाइट में थोड़ा सा पिंक कर देता हूँ, थोड़ा सा स्किन टोन आया है, ठीक है। इसके बाद मैं क्या करूँगा, इसके ऊपर एक न्यू लेयर क्रिएट करके यहाँ पे इसको हाईलाइट कर देता हूँ। हमें इस पे हाईलाइट करना है, इसकी कोई ज़रूरत है नहीं। और हाईलाइट में सिलेक्ट करके वाइट कलर सिलेक्ट करके ब्रश लेके, कोई भी सॉफ्ट राउंड ब्रश लेके उसका ओपेसिटी है जो दस परसेंट करके थोड़ा उसका हार्डनेस बढ़ा के जहाँ जहाँ हाईलाइट है वहाँ मैं हाईलाइट ऐड करूँगा। जैसे कि यहाँ पे नाक के ऊपर दिख रही है, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, जहाँ जहाँ ऑलरेडी है वहीं पे थोड़ा थोड़ा ऐड करना है बस। <clears throat> इसके ऊपर आप देख सकते हैं कि हाईलाइट ऐड किया है। अभी स्किन के ऊपर कलर अप्लाई करना है, इसके लिए न्यू लेयर क्रिएट करके उसको कलर कर देता हूँ, ठीक है। ब्लेंडिंग मोड भी कलर कर देता हूँ और एरिया सिलेक्ट करके जहाँ का स्किन टोन मुझे परफेक्ट लग रहा है, यहाँ का लग रहा है ठीक ठाक, तो उसको सिलेक्ट करके मैं अदर पार्ट पे माथे पे वगैरह मार दूंगा ताकि वो स्किन टोन सेम लगे। क्योंकि अभी क्या माथा है वो ब्लूइश लग रहा है और होंठ के नीचे का पार्ट है जो येलो लग रहा है, इसलिए इतना हो गया। अभी आंखों का पार्ट है वहाँ पे जो है कोई टोन आया है तो उसको भी निकाल देता हूँ, ठीक है।
इतना हो गया एक कलर का। और एक लेयर क्रिएट करता हूँ और उसको नाम देता हूँ डिटेल। ठीक है, डिटेल में क्या करना है, <clears throat> डिटेल में क्या करना है, जो मिसिंग डिटेल है उसी को हमें इसकी ओपेसिटी कम करता हूँ, डार्क कलर कोई तो सिलेक्ट करके ड्राइंग करता हूँ जो मिसिंग डिटेल है वो। ऐसे आउटलाइन ड्रॉ करने से अपना फोटो जो है एकदम शार्प दिखने लगता है, शार्प भी दिखता है और मिसिंग डिटेल ड्रॉ करने से वो क्लियर भी दिखता है। ठीक है, ठीक है, कलर जो है गालों के ऊपर थोड़ा सा और थोड़ा सा पिंक ऐड कर देता हूँ और एक न्यू लेयर क्रिएट करके उसका ब्लेंडिंग मोड कलर करके, ताकि ओरिजिनल कलर को कुछ ना हो जाए। और जो दाढ़ी का पार्ट है उसके ऊपर हल्का सा ग्रीन। हमारा इतना काम हो गया है और बेसिक कलर करेक्शन भी हो गया है। और अभी <clears throat> इतनी लेयर को सिलेक्ट करके कंट्रोल जे कंट्रोल ई, तो इतनी लेयर का एक ही लेयर बन जाएगा। इसको मैं ग्रुप बना के रखता हूँ ताकि यहाँ पे ज़्यादा लेयर ना दिखे और फेस का ही खाली सेपरेट कर देता हूँ ताकि उसके ऊपर हमें ज़्यादा काम करना है। ठीक है, उसके बाद इसका थोड़ा सा सैचुरेशन बढ़ा देता हूँ और जो रेड टोन है उसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ। ठीक है, अब देख सकते हैं क्या हुआ। अभी बारी है स्मजिंग की, तो स्मज टूल लेके सॉफ्ट ब्रश सेलेक्ट करके चालीस टका स्ट्रेंथ रखा है और उसके बाद में तो दोस्तों स्मजिंग का काम है बहुत ही लेंदी होता है तो तो आ, मैंने इसको थोड़ा सा स्पीड लगाया है ताकि आपको समझ में भी आए और आपका टाइम भी बचे। तो दोस्तों हमने यहाँ तक फ़ोटो को स्मज किया है। आप फेस पे देख सकते हैं कि इतना हमें हमने स्मज कर लिया है और जो स्किन का टेक्सचर नॉइज़ वगैरह है वो हल्का हल्का निकाल दिया है। आ, इसके बाद का जो काम है आ, मैंने वीडियो को पॉज करके आ, किया है। ऐसा क्यों किया है? जानबूझ के किया है तक क्योंकि ये वीडियो जो है बहुत बहुत लंबी हो रही थी और मेरा उद्देश्य तो यही है कि आपको सभी चीज़ों को समझाना, पर मैं ये जानता हूँ कि आपका टाइम बहुत कीमती है, आ, मैं उसको वेस्ट नहीं करना चाहता। वीडियो समझ में भी आए और टाइम भी बचे तो इसके लिए मैंने ऐसा किया है।
आ, सभी चीज़ों को मैं स्टेप बाय स्टेप एक्सप्लेन करूँगा ताकि आपको आराम से सभी चीज़ों को है आ, समझ पाएंगे। ठीक है, इतना तो हमने स्मजिंग कर लिया है। इसके बाद मैंने क्या किया है, इस फोटो का थोड़ा कलर करेक्शन कर लिया है। आप देख सकते हैं कि फोटो को येलो टोन दिया है। येलो टोन कैसे दिया है, सिंपली कंट्रोल बी दबा के, कंट्रोल बी दबा के ये येलो का पार्ट है मैंने बढ़ाया है ऐसा। ओके ठीक है, कम चाहिए तो कम और ज़्यादा चाहिए तो ज़्यादा, ऐसे बढ़ाया है। तो ये यहाँ तक हमने स्मज कर दिया था। उसके बाद मैंने कंट्रोल बी दबा के उसको थोड़ा सा येलो टोन दिया। येलो टोन इसलिए दिया ताकि दूर से वो आ, आ, अच्छा दिखता है और थोड़ा आर्टिस्टिक लुक मिल जाता है ऑरेंज या येलो टोन होने की वजह से, और फोटो फ्रेश लगने लगता है। और जो भी उसके ऊपर ब्लू वगैरह लाइट टोन आया था वो भी निकल जाए, इसलिए मैंने वो आ, हल्का सा ऑरेंज येलो टोन दिया है। ठीक है, इसके बाद अभी आप देख सकते हैं कि फोटो जो है पूरा फ्लैट दिख रहा है, इसके लिए मैंने हल्का सा कलर अप्लाई कर दिया है। ठीक है, ये एक न्यू लेयर क्रिएट करके ब्लेंडिंग मोड कलर किया है। और आ, कलर अप्लाई भी कैसे किया है मैं बताता था, उसका ओपेसिटी मैंने आ, कम किया था। ये साइड में हल्का सा आ, मैं पर्पल कलर ऐड कर दिया है और सेम नोज के यहाँ पे भी मैंने ये पर्पल कलर ऐड कर दिया है। और साथ ही साथ में दाढ़ी का पार्ट जो है और एक साइड में हल्का सा वो ऑरेंज किया है। ठीक है, और बाद में उसका ओपेसिटी कम करके दस परसेंट रखा है, दस दस बारह परसेंट। ठीक है, तो थोड़ा सा हल्का सा कलर का वेरिएशन आ जाएगा, अभी दिखेगा नहीं पर थोड़ा सा आएगा इसलिए। ठीक है, अभी उसके बाद क्या है, जो आंखों में है, एक आंख बड़ी एक आंख छोटी है, और तो उसके उसमें मैंने डार्क कलर ऐड कर दिया है। अब मैं जूम करके दिखाता हूँ। उसमें मैंने डार्क कलर ऐड कर दिए और दो छोटे छोटे डॉट ऊपर ऐड कर दिया ताकि वो थोड़ा ग्लॉसी लगे, इसलिए। फिर भी वो आंख नहीं लगती क्योंकि उसके नीचे जो है ग्लो ग्लो नहीं है। तो आप देख सकते हैं वो हल्का सा राउंड टाइप मैंने डायरेक्ट ब्रश से ये ड्रॉ कर दिया है और डुप्लीकेट करके यहाँ पे डाल दिया ताकि दोनों सेम दिखे। ठीक है, अभी वो थोड़ा आइज का ग्लो आपको दिखेगा। ठीक है, इसके बाद जो अभी शर्ट की बारी है, शर्ट तो अभी पूरा डैमेज्ड है, तो मैंने सोचा कि एक ब्रश लेके इसी के ऊपर ड्राइंग करूँ। हालांकि मेरा ड्राइंग उतना अच्छा नहीं है और रियलिस्टिक बने ना बने तो वो, वो भी एक टेंशन है। और तीसरा टेंशन है कि इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। तो एकदम आसान तरीके से मैंने जुगाड़ किया है कि गूगल Google pay जाके पीएनजी शर्ट टाइप करेंगे तो कट किए हुए शर्ट आपको मिल जाएंगे। तो उसको डाउनलोड करके आप अपने फ़ोटो में आ, वो लिक्विफाई से, पपेट वर्क से वगैरह वो थोड़ा बहुत एडजस्ट करके फिट कर सकते हैं। तो मैंने इसके ऊपर ये शर्ट का वो इतना था तो मैंने कट करके लिया है, तो मुझे इतना फिट बैठा तो मैंने इतना ऐड कर दिया। और एक मिनट पीछे वाले को निकाल देता हूँ। तो उसके बाद जो बाकी का जो था तो वो भी मैंने शर्ट के फुल डिटेल भी ऐड की है। आप देख सकते हैं ज़्यादा कुछ नहीं किया, सीधा वाइट कलर एक्स्ट्रा इस पे मार दिया है और थोड़ा यहाँ पे थोड़ा ड्रॉ किया है, ठीक है। इतना होने के बाद अभी जो कैप है इसको गांधी टोपी बोलते हैं। गांधी जी तो ऐसी टोपी पहनते नहीं थे, पर क्यों है इसको गांधी जी टोपी पहन बोलते हैं पता नहीं, ठीक है। आ, इसकी जो डिटेल है यहाँ की पूरी मिसिंग है, तो सिर्फ आउटलाइन दिख रही है, पूरा वाइट कलर है। तो मैं चाहता हूँ कि यहाँ पे थोड़ी वो लाइन ऐड हो जाए जिससे वो थ्री डी लुक मिल सके, इसलिए आ, ये मैंने ड्रॉ कर लिया है। कहाँ पे गया कैप की डिटेल, यहाँ पे वो एक बीच की लाइन होती है, देखो देख सकते हैं आप। मैंने क्या किया, इतना सिलेक्ट कर दिए, यहाँ पे डार्क थोड़ा सा उसी का वाइट का थोड़ा सा ग्रे कलर इधर मार दिया, यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ मार दिया, बीच में से वाइट लाइन ऐड कर दी, तो वो डिटेल बन गई। हालांकि वो परफेक्ट डिटेल तो नहीं बोल सकते, पर ठीक है, वो एटलीस्ट फ्लैट तो नहीं लग रहा है, वो टोपी जैसा थोड़ा फील तो आ रहा है, ठीक है। और इसके बाद मैंने जो थोड़ी बहुत स्मजिंग वगैरह चेहरे पे थी वो क्लीन कर दिया। आप देख सकते हैं ये हल्का सा थोड़ा सा मैंने बाद में कलर थोड़ा रेडिश कर दिया, और यहाँ पे वो लिप्स का थोड़ा ओरिजिनल भी मैंने ऊपर ही रखा है ताकि ऑन ऑफ करके मैं चेक कर सकूँ कि क्या हुआ है कैसे हुआ है, ठीक है। तो इतना किया है। और इसके बाद बैकग्राउंड की बारी है। अपना फ़ोटो तो ठीक ठाक बन गया है और बारी है अभी बैकग्राउंड की। बैकग्राउंड मैंने दो तरह के से किया है। एक पहला बैकग्राउंड ये है जो एकदम डिसेंट है, स्टूडियो वाला लुक देता है, जो स्टूडियो में फ़ोटो खींचने के बाद कैसा आता है, आ, हल्का सा वो आ, वो बैकग्राउंड देखेंगे तो उसमें थोड़े थोड़े पैचेस भी है, तो वो थोड़ा सा हल्का सा पेंट टाइप फील भी आता है। और एकदम कलरफुल नहीं है, तो वो डिस्को टाइप नीला पीला हरा नीला पीला हरा नहीं है, तो एकदम डिसेंट लुक आ रहा है, ताकि थोड़ा स्टैंडर्ड लगे, ना कि वो एकदम होली खेलने जैसा मुझे फ़ोटो नहीं बनाना था, इसलिए ऐसा बैकग्राउंड रखा है। और दूसरा बैकग्राउंड एक रखा है एक ब्लू कलर का।
ठीक है, ये ब्लू कलर का इसलिए रखा था कि ओरिजिनल जो फोटो था वो भी ब्लू कलर का था। अभी इतना हुआ है, मैं आपको दोनों साइड बाय साइड करके दिखाता हूँ कि कैसा है। ये अपना ओरिजिनल फोटो है, इसका आप देख सकते हैं बैकग्राउंड जो है अब ब्लूइश कलर में है, जैसा ओरिजिनल था एज इट इज़ उसको अगर हम रिस्टोर किया तो ऐसा हो जाएगा। इसको थोड़ा जूम कर देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि कितना फ़र्क है। आ, आप देख सकते हैं कि दोनों में कंपैरिजन करें तो ये टोपी की डिटेल है, शर्ट की डिटेल मैंने डाल दी है, बैकग्राउंड एकदम नीट एंड क्लीन है और शार्प है और कोई पे दाग धब्बे नहीं है, फेस भी एकदम शार्प है, कलरफुल है, आ, अच्छे डिटेल्स दिख रही है। और यहाँ पे मैंने और थोड़ा ये फेड एक इस्तेमाल किया है, वो इस बैकग्राउंड के लिए किया था कि यहाँ पे थोड़ा इसी का थोड़ा नीचे फोकस ना जाए, इसलिए वो इसी का थोड़ा कलर लेके नीचे डाल दिया है ताकि जो फोकस है फेस पे रहे। तो इस, इस हिसाब से मैंने किया था ये। तो आप को ये वीडियो कैसी लगती है, या हालांकि इस वीडियो को, इस फोटो को और अच्छा किया जा सकता है, जितना मेरे से हुआ पॉसिबल मैंने ट्राई किया। अगर आप मेरे से भी अच्छा कर सकते हैं प्रैक्टिस करने के बाद, और आपका वर्क भी मुझे पर्सनल भेज दीजिए WhatsApp पे, कुछ मेरे हिसाब से जितना मुझे नॉलेज है उस हिसाब से आपको कुछ मिस्टेक वगैरह है तो बताऊंगा, गाइड करूंगा। और आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप बहुत प्यारा और सपोर्ट दे रहे हैं चैनल को, ऐसा प्यारा सपोर्ट देते रहिए। कुछ आपकी क्वेरी है तो मुझे कमेंट में पूछिए और कुछ रिक्वायरमेंट है वो भी बताइए। चलो मिलते हैं ऐसे ही अलग फ़ोटो के ऊपर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।